दोस्तों धीरे धीरे जो है Honda Activa electric scooter के ऊपर कई सारे अपडेट जो है कंपनी ऑफिशियली रिवील कर रही है। जैसे कि कल के वीडियो में हमने बात की थी Honda Activa electric scooter के नए तीन अपडेट जो है आ चुके हैं, जैसे कि सीट के बारे में, फ्रंट लुक के बारे में एंड Activa Electric Scooter के मोटर के बारे में। होंडा ने नया टीजर इन्होंने शोकेस किया है, जिसमें दिख रहा है कि दो मॉडल्स में Activa Electric Scooter आने वाली है, जिसमें देखने के बाद रेंज भी पता चल चुकी है कि यार रेंज कितनी मिलने वाली है, बेस वाला मॉडल एंड टॉप वाला मॉडल क्या क्या फीचर्स मिलेंगे, क्या क्या रेंज मिलेगी, सब कुछ बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं इनके टॉप वाले मॉडल के बारे में, जो कि Activa Electric Scooter का रहेगा, जिसमें 104 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है 100% बैटरी में, मतलब वन बैटरी में 104 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। अगर इसमें डुअल बैटरी का ऑप्शन आता है तो उसमें आपको 180 किलोमीटर से लेकर 200 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल सकती है। एंड पूरी तरह से कम्प्लीटली ये टॉप वाला मॉडल रहने वाला है। तो म्यूजिक कंट्रोल हो गया, सर्विस अलर्ट हो गया, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गया, नेविगेशन वगैरह सब कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा। दो मोड्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। And Activa electric scooter guys Indian market में तबाही करने वाली है, मैं लिख के देता हूँ, क्योंकि 2025 में मार्केट में कॉम्पिटिशन काफी बढ़ेगा, लेकिन जिसकी क्वालिटी अच्छी रहेगी वही electric scooter जो है आगे चलने वाला है। इसीलिए मैं हर वीडियोस में बोलता हूँ कि यार Activa Electric Scooter आपको लेना ही चाहिए। अगर आपको नो टेंशन रहना है, ट्रस्टेड कंपनी की तरफ जाना है, तो आपके लिए best choice Activa electric scooter हो सकता है। 27 नवंबर 2024 को इंडियन मार्केट में बेंगलोर में होंडा अपनी फर्स्ट electric scooter को लॉन्चिंग करने वाला है। सो डिलीवरी चालू होने तक 2025 शुरू हो ही जाएगा, लेकिन उससे पहले ही कई सारे अपडेट आ रहे हैं। जैसे कि अगर हम बेस वाले मॉडल के बारे में बात करें तो दूसरा पिक उन्होंने जो दिखाया है उसमें आप स्क्रीन पर देख सकते हो, पूरी तरह से कम्प्लीटली ये बेसिक लग रहा है, जिसमें आपको 62% बैटरी दिख रही है, ट्रिप वगैरह दिख रही है, जो कि नॉर्मली सभी स्कूटर में एंड सभी electric scooter में आता है, वैसा आपको डेटा जो है बेसिक मिलने वाला है। अगर हम बेसिक वाले की रेंज की बात करें तो यहाँ पर रिवील नहीं हुआ है, बट आप 90 से लेकर 100 किलोमीटर तक आप एक्सपेक्टेड कर सकते हो सिंगल बैटरी में। लेकिन जो टॉप वाला मॉडल रहेगा उसमें आपको फीचर्स भी ज्यादा देखने को मिल सकते हैं एंड उसकी प्राइसिंग भी थोड़ी सी ज्यादा देखने को मिल सकती है, बट अभी तक प्राइसिंग वगैरह रिवील नहीं हुई है। बट मेरे को एक्सपेक्टेड लग रहा है कि स्टार्टिंग की प्राइसिंग वन लाख टेन थाउजेंड से लेकर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तक रह सकती है। अगर होंडा को इंडियन मार्केट के जो ऑडियंस है उनको कैच करना है ईवीज के लिए, तो प्राइसिंग जो इनकी इतनी ही रहनी चाहिए। और होंडा की एक बात मेरे को अच्छी लगी कि यार इसमें जो बैटरी उन्होंने यूज की है वो कम्प्लीटली रिमूवेबल भी है and L G C M S के सेल्स इन्होंने यूज किए हैं, जो कि एल एफ ई बैटरी से भी बेटर आपको लाइफ देंगे एंड सेफ बैटरी आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाली है। एंड दोस्तों ब्रांड वैल्यू भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, जो कि होंडा की ब्रांड वैल्यू बहुत ही अच्छा है, तो आपको नो टेंशन रहना है, तो आप इस electric scooter के लिए वेट कर सकते हो। सो गाइज ये थी कुछ Activa Electric Scooter की शॉर्ट अपडेट। जल्दी मिलते हैं इवेंट के बाद, कई सारे और भी अपडेट आने वाले हैं, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल कर दीजिए।